नमस्कारम। हम महाकवि भर्तृहरि द्वारा रचित नीति शतकम का अध्ययन कर रहे हैं। ग्यारहवां पद्य है। इसमें यह बताया गया है कि जिन लोगों की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है या जो विवेकहीन हो जाता है, विवेक से रहित हो जाते हैं, उनका पतन अनेक प्रकार से होता है। गंगा के उदाहरण के माध्यम से बताया गया है। शिरः शार्वम स्वर्गात पशुपति शिरस्तः क्षितिधरम महीधरात उत्तुंगात अवनिम अवनेश्च अपि जलधिम अधो अध गंगा इयं पदम उपगता स्तोकम अथवा विवेक भ्रष्टानां भवति विनिपात शतमुख। ध्यान से सुने, इसका अन्वय देखते हैं हम। इयम गंगा, यह गंगा, स्वर्गात, स्वर्ग से, जो पवित्र गंगा नदी है, यह सर्वप्रथम स्वर्ग में थी। इयम गंगा, यह गंगा, स्वर्गात, स्वर्ग से सार्वम शिरः, स्वर्ग से यह शिव के सिर पर आई। गंगा नदी प्रारंभ में स्वर्ग में थी। आपने सुना होगा कि गंगा को भागीरथी भी कहते हैं, क्योंकि भगीरथ नाम के व्यक्ति ने तपस्या करके राजा सग्गर के पुत्रों के उद्धार के लिए गंगा को, गंगा का धरती पर अवतरण करवाया था भगीरथ ने, इसलिए भागीरथी भी कहते हैं गंगा को। तो सर्वप्रथम यह गंगा स्वर्ग में थी और स्वर्ग से कहाँ आई? शार्वम शिरः है, यह शिव जी की, भगवान शंकर के जटाओं में आई। पशुपति शिरस्थ है, शंकर के सिर से कहाँ आई? क्षितिधरम, हिमालय पर आई। उत्तुंगात महीधरात, ऊंचे पर्वत से अवनिम, फिर यह धरती पर आई। अपीच अवने, और यह धरती पर भी नहीं रही, और धरती में भी कहाँ चली गई? जलधिम, और यह समुद्र में चली गई।
एवं इस प्रकार अध अध स्तोकम पदम उपगता, इस प्रकार यह गंगा अध अध नीचे नीचे चलती हुई स्तोकम पदम उपगता, एकदम तुच्छ स्थान पर, निम्न स्थान पर पहुँच गई, जो अधिक स्वर्ग में थी और स्वर्ग से चल के धरती पर भी नहीं रुकी और धरती के पश्चात जो एकदम नीचा स्थान है, निम्न स्थान है, वहाँ समुद्र में पहुँच गई। अथवा या फिर यह यह कह सकते हैं कि विवेक भ्रष्टा नाम सतमुख है विनिपात है भवती, जो जिनका विवेक का नाश हो चुका है, जो विवेक से रहित हो चुके हैं, जो बुद्धिहीन हो चुके हैं, उनका सैकड़ों प्रकार से पतन होता है। यह गंगा का तो गंगा को तो एक माध्यम बनाया गया है। नीति शतक के प्रत्येक श्लोक का उद्देश्य सभी को नीति की बातें बताना है और ये हम सबको यह बताना चाह रहा है कि जिसकी बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है और वे पतित हो जाते हैं और उनका पतन भी एक प्रकार से नहीं, सैकड़ों प्रकार से होता है। फिर आप ध्यान से सुने कि गंगा सर्वप्रथम हिमालय, गंगा सर्वप्रथम स्वर्ग में थी और ये स्वर्ग से शिव जी के सिर पर आई और शिव जी के सिर से यह गंगा हिमालय पर्वत पर आई और हिमालय पर्वत पर भी नहीं रुकी और हिमालय पर्वत से पृथ्वी पर आई और पृथ्वी पर आकर के यह समुद्र में चली गई। इस प्रकार ये नीचे आते आते एकदम तुच्छ निम्न स्थान पर पहुँच गई। और ये कहा गया है कि वास्तव में जिनका विवेक भ्रष्ट हो जाता है, जिसकी बुद्धि पतित हो जाती है, जो बुद्धि से हीन हो जाते हैं, जिसकी बुद्धि काम नहीं करती है, उन लोगों का पतन सैकड़ों प्रकार से होता है। तो इसमें अंतिम पद्य में सूक्ति है और जहाँ सूक्ति होती है वहाँ अर्थांतरन्यास अलंकार होता है। आपको पहले काफ़ी बार बताया जा चुका है और अर्थांतरन्यास लिख सकते हैं और इसमें शिखरणी छंद है। अर्थांतरन्यास शिखरिणी छंद। अब अपने इसका अगला श्लोक देखते हैं। अगले पद्य में यह बताया गया है कि हर रोगों की, हर समस्या की कोई न कोई दवा होती है, हर रोग की दवा होती है, हर समस्या का समाधान संभव है, किंतु कोई मूर्ख व्यक्ति है उसकी कोई दवा नहीं है। तो ध्यान से सुने, मैं इस पद्य को बोल रहा हूँ।
शक्य वारयितुम जलेन हुतभुक छत्रेण सूर्यातपो नागेन्द्रः निशित अंकुशेन समदो दंडेन गौ गर्दभौ व्याधि भेषजं संग्रहिश्च विविधै मंत्र प्रयोगै विषम सर्वस्य औषधम अस्ति शास्त्र विहितं मूर्खस्य नास्ति औषधम। ध्यान से सुने, मैं अन्वय पढ़ रहा हूँ। हुत भुक हुत भुक अर्थात अग्नि, जलेन वारयितुम शक्य है। अग्नि का निवारण जल से किया जा सकता है, अर्थात कहीं आग लग गई है तो उस समस्या का समाधान हम जल के द्वारा कर सकते हैं, जल के द्वारा अग्नि को बुझा सकते हैं। हुत भुक जलेन वारयितुम शक्य है। सूर्यातप है, सूर्य आतप है, सूर्य के तापमान का अर्थात सूर्य की गर्मी का छत्रेण छाते से समाधान कर सकते हैं। यदि सूर्य तेज गर्म के साथ तप रहा है तो भी समाधान है, हम छाते की सहायता से उस गर्मी का निवारण कर सकते हैं। स मदः नागेंद्र निशित अंकुशेन, और जो मदमस्त हाथी है उसका भी हम बांध सकते हैं, नियंत्रण में कर सकते हैं उसको भी निशित अंकुशेन, तीक्ष्ण अंकुश के द्वारा हम हाथी को भी नियंत्रण में कर सकते हैं। गौ गर्दभौ दंडेन, गौ गर्दभौ अर्थात बैल और गधे को हम डंडे के द्वारा रोक सकते हैं, नियंत्रित कर सकते हैं। व्याधि भेष संग्रही, रोग का हम दवाओं के संग्रह के द्वारा, अनेक प्रकार की दवाओं के द्वारा हम इलाज कर सकते हैं। विषम च विविधई मंत्र प्रयोगई, और यदि किसी के जहर चढ़ गया है तो हम अनेक प्रकार के मंत्रों के द्वारा उसका निवारण कर सकते हैं। सर्वस्य शास्त्र विहितम औषधम अस्ति, सभी की शास्त्र में औषधि बताई गई है, शास्त्र में विहित सभी प्रकार की औषधियाँ हैं। परम किंतु मूर्खस्य औषधम नास्ति, किंतु मूर्ख की कोई दवाई नहीं है, मूर्ख व्यक्ति है उसका कोई समाधान नहीं है। मूर्ख व्यक्ति अपनी कोई जिद है उसको नहीं छोड़ता है। हम किसी भी प्रकार का मूर्ख व्यक्ति में सुधार नहीं कर सकते हैं।
आग को हम पानी से बुझा सकते हैं, सूरज की गर्मी को हम छाते से नियंत्रित कर सकते हैं और मदमस्त हाथी को भी तीक्ष्ण अंकुश के द्वारा वश में कर सकते हैं। बैल और गधे को डंडे के द्वारा हम नियंत्रित कर सकते हैं, वश में कर सकते हैं और भयंकर रोग को भी दवाओं के द्वारा ठीक कर सकते हैं। शास्त्र और जहर को हम अनेक प्रकार के मंत्रों के द्वारा शांत कर सकते हैं। शास्त्रों में सभी प्रकार के रोगों की दवा बताई गई है, किंतु मूर्ख व्यक्ति की कोई दवा नहीं है। यह असाध्य रोग है। अंतिम श्लोक में, अंतिम पद्य में शुक्ति है, अतः अर्थांतरन्यास अलंकार है और इसमें कुल 19 वर्ण है और इस कारण शार्दुल विक्रीडित छंद है और आप वैदर्भी रीति और प्रसाद गुण आप सभी जगह लिख सकते हैं। अपने बारह पद्य पूर्ण हो चुके हैं। अब हम अगले कालांश में शेष का अध्ययन करेंगे। आप स्वयं आगे वाले पद्यों को पढ़कर देखिए। यदि ये आसान लगे तो हम कुछ और पढ़ लेंगे, वरना यही पुस्तक हमारी चलती रहेगी। आप अपनी राय इसमें ज़रूर दें। धन्यवाद।